हेलो दोस्तों, welcome back with the new video. दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं टाटा स्टील लिमिटेड के बारे में। इसका हम लोग एक टेक्निकल एनालिसिस देखेंगे, देखते हैं कि इसमें हमें सपोर्ट जोन्स कहां पर देखने को मिल रहे हैं और रेजिस्टेंस जोन्स कहां पर देखने को मिल रहे हैं, जिससे आपको ये पता लग सके कि आने वाले दिनों में इसका प्राइस मूवमेंट किस तरीके से रह सकता है। तो चलिए जल्दी से मैं वीडियो को शुरू करूंगा। उसके पहले बस आपसे एक रिक्वेस्ट है, वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को जरूर दबाना ताकि लेटेस्ट वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलती रहे। इसके अलावा अगर कोई भी सवाल है तो कमेंट बॉक्स से मुझसे ज़रूर पूछना, आपको उसका रिप्लाई ज़रूर मिलेगा। तो चलिए जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों अभी मैं अपने ट्रेडिंग व्यू के टर्मिनल पे हूँ एंड यहाँ पर मैंने टाटा स्टील लिमिटेड का चार्ट ओपन कर रखा है। इसको अभी मैंने यहाँ पर डेली टाइम फ्रेम पे सेट कर रखा है। आज के दिन पे जो इसकी मार्केट प्राइस अभी चल रही है वो एक सौ बहत्तर रुपये पैंतालीस पैसे चल रही है। मेरे ख्याल से एक सौ बहत्तर के अप्रॉक्स क्लोजिंग हो जाएगी। एंड इसका जो 52 वीक हाई बना है वो दोस्तों है वन एट्टी फोर रुपीज़ सिक्सटी पैसा पे, ये आप देख सकते हैं यहाँ पर। एंड यहाँ से अगर आप करंट मार्केट प्राइस को कंपेयर करेंगे तो आपको देखने को मिलेगा कि स्टॉक अपने 52 वीक हाई से करीबन 6% नीचे ट्रेड कर रहा है। एंड अभी ये थोड़ा सा और करेक्ट हो सकता है, कितना नीचे गिर सकता है वो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। उसके पहले आप मुझे ये कमेंट करके बताइए, क्या आपके पोर्टफोलियो में टाटा स्टील का स्टॉक है? अगर है तो आपने उसे किस प्राइस पे बाय किया था? ऐसा तो नहीं कि आपने इसको इसके 52 वीक हाई जोन पे बाय किया है एंड वहां पर अगर बाय किया है तो अभी आई थिंक आपके पोर्टफोलियो में टाटा स्टील करीबन 6 से 7% का लॉस दिखा रहा होगा, और अगर स्टॉप लॉस लेके एग्जिट हो गए होगे तब तो बहुत ही बढ़िया बात है। तो चलिए देखते हैं इसमें हमें सपोर्ट जोन्स कहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों अभी हमें यहाँ पर इमीडिएटली सबसे पहला जो सपोर्ट जोन देखने को मिल रहा है वो है यहाँ पर 169 रुपीस के जोन पे। ये जोन यहाँ पर आप देख सकते हो एक रेजिस्टेंस के तौर पर एक्ट किया था, यहाँ पर भी एक रेजिस्टेंस के तौर पर एक्ट किया था। तो अभी जो स्टॉक है वो इस वाले जोन पे यहाँ सपोर्ट ले सकता है एंड यहाँ पर से रिवर्सल के चांसेस हैं। बट ओवरऑल जो मार्केट है वो अभी भी ओवर वैल्यूड है। हो सकता है कि यहाँ पर ये वाला सपोर्ट जोन ये ब्रेक हो जाए। अगर ये यहाँ पर ब्रेक होता है तो स्टॉक में जो अगला सपोर्ट जोन हमें देखने को मिल रहा है दोस्तों वो है 158 रुपीज के जोन पे। ये जोन देख सकते हो यहाँ पर एक पहले रेजिस्टेंस के तौर पर काम किया था, जिसके बाद ये जो जोन है इसके ब्रेकआउट होने के बाद एक सपोर्ट के तौर पर काम किया। तो अभी जब स्टॉक ऊपर से गिर रहा है तो ये जो लेवल है 158 रुपीज का जोन, ये यहाँ पर एक सपोर्ट के तौर पर काम कर सकता है। यहाँ पर भी एक सपोर्ट के तौर पर काम किया था। देन इसके बाद 13 मई को भी इस जगह इसे सपोर्ट मिला था। एंड यहाँ पर जब इलेक्शन का रिजल्ट आया था तब भी इसके ऊपर ही क्लोजिंग हुई थी, इसके नीचे क्लोजिंग नहीं हो पाई है। तो अभी स्टॉक के लिए ये जो जोन है 158 रुपीज का जोन, ये बहुत ही अच्छा एक सपोर्ट जोन है। अभी दोस्तों इन दो जोन के अलावा हमें यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन के बेसिस पर भी सपोर्ट देखने को मिल रहा है, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इस स्टॉक के लिए। सबसे इंपॉर्टेंट सपोर्ट आप मान सकते हैं ये ट्रेंड लाइन के बेसिस पर ही है। अगर ट्रेंड लाइन के बेसिस पर स्टॉक ऊपर भाग रहा है तब तो इसमें तेजी बरकरार रहेगी, हायर हाइस का फॉर्मेशन होता रहेगा, इसका जो ट्रेंड है वो बुलिश ट्रेंड यहाँ पर बरकरार रहेगा। ये ट्रेंड लाइन आप देख सकते हैं मैंने इस तरीके से बनाई है। सबसे पहले मैंने यहाँ पर आप देख सकते हैं 2 नवंबर 2023 की जो कैंडल है उसका लो जोड़ा है। देन इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं 18 जनवरी 2024 की जो कैंडल है इसका लो जोड़ा है।
ये दो कैंडल्स का लो जोड़ करके ये ट्रेंड लाइन बनाई एंड आप देख सकते हैं इसी ट्रेंड लाइन पर स्टॉक को यहाँ पर 14 मार्च को भी सपोर्ट मिल गया था, जिसके बाद से इसमें एक ऊपर का मूवमेंट आया एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं हायर हाइस का फॉर्मेशन लगातार होता आ रहा है। तो अभी भी जब स्टॉक में यहाँ पर करेक्शन हो रहा है, चांसेस हैं कि स्टॉक यहाँ पर करेक्ट होके इस ट्रेंड लाइन तक आ सकता है एंड यहाँ पर से इसे सपोर्ट मिल सकता है। तो इस ट्रेंड लाइन को आप सभी लोग अपने चार्ट पर ड्रॉ कर लीजिएगा। अगर आपको इसमें स्विंग ट्रेडिंग के बेसिस पर एंटर करना है तो ट्रेंड लाइन के बेसिस पर एंटर कीजिए, बहुत ही परफेक्ट सेटअप है। इसके अलावा अगर आपको लॉन्ग टर्म के बेसिस पे इसमें अपने स्टॉक्स को और ऐड करना है तब भी आप यहाँ पर ट्रेंड लाइन के बेसिस पर एंटर कीजिए, बहुत ही परफेक्ट एंट्री सेटअप रहेगा। एंड बाय द वे अगर ये ट्रेंड लाइन यहाँ पर ब्रेक होती है तो अगला सपोर्ट हमें यहाँ पर वन हंड्रेड फोर्टी सेवन रुपीज के जोन पे देखने को मिल रहा है। ये जोन यहाँ पर एक रेजिस्टेंस के तौर पर काम किया था। इसके साथ ही चार जून को भी इसी प्राइस जोन पर से इस स्टॉक को एक रिजेक्शन मिला था ऊपर की तरफ। तो इसीलिए अगर ये ट्रेंड लाइन ब्रेक होती है तो अगला सपोर्ट जोन 148 रुपीज़ का जोन यहाँ पर रह सकता है। एंड अभी यहाँ पर अगर हम लोग टारगेट कह सकते हैं या फिर रेजिस्टेंस जोन की मैं बात करूँ तो अभी फिलहाल करंट मार्केट प्राइस के हिसाब से जो सबसे पहला रेजिस्टेंस जोन हमें देखने को मिल रहा है वो दोस्तों 52 वीक हाई ही है, जो कि है अपना 184 रुपीज़ के जोन पे। तो अगर इसमें यहाँ पर 169 रुपीज़ के जोन पे रिवर्सल आता है तो आपके लिए जो सबसे पहला रेजिस्टेंस रहने वाला है वो 184 रुपीज़ का जोन रहेगा। एंड अगर इसका ब्रेकआउट होता है तब रिटेस्टिंग के बाद आपको इसमें और भी ज़्यादा नए हाई देखने को मिल सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से आने वाले दिनों में टाटा स्टील का जो स्टॉक है वो ट्रेड कर सकता है। आई होप आपको ये एनालिसिस समझ में आया होगा एंड यहाँ से काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। तो फिलहाल आज की वीडियो में बस इतना ही। जाते जाते वीडियो को लाइक करना। मिलते हैं आपसे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।